नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका CHIRAG CLASSES के ऑनलाइन यूट्यूब चैनल के ऊपर। तो फ्रेंड्स कैसे हो आप लोग? I hope आप सब बढ़िया होंगे। तो फ्रेंड्स आज का ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, जो कैंडिडेट SSC GD भर्ती 2024-25 यानी जो नई वाली वैकेंसी है उसकी तैयारी में लगा हुआ है। क्योंकि इस वीडियो के अंदर मैं आपको ये बताऊंगा, सबसे पहले आपको ये बताऊंगा कि SSC GD के अंदर जो आपका CUT OFF है वो हर साल आपको ज्यादा देखने को क्यों मिलता है, किस कारण की वजह से आपका CUT OFF बढ़ता है, ठीक है। इसके बाद में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि अगर CUT OFF बढ़ रहा है फिर भी आप अपना सिलेक्शन कैसे ले सके, ठीक है। तो ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही शानदार रहने वाला है। इस वीडियो को अगर आप देखते हैं और फिर अपनी तैयारी करते हैं तो आपका सिलेक्शन कोई नहीं रोक पाएगा, ठीक है। और लास्ट में मैं आपको यह भी बताऊंगा कि जो 2023-24 वाले कैंडिडेट है उनका फाइनल CUT OFF कितना ज्यादा जा सकता है, ठीक है। तो वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही शानदार रहने वाला है। वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा, जिससे भर्ती संबंधित नई नई जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए फ्रेंड शुरू करते हैं। तो सबसे पहला कारण है जो CUT OFF बढ़ने का, अधिक आवेदन। मान लीजिए जो भी वैकेंसी है, कोई भी SSC GD की वैकेंसी हो चाहे किसी अन्य वैकेंसी हो, अगर जिसमें कम आवेदन हो गए तो उसका CUT OFF भी कम जाएगा। अगर आवेदन अधिक होते हैं तो बच्चे कंपटीशन में भी ज्यादा बैठेंगे, ठीक है, और CUT OFF आपका अधिक जाएगा। तो सबसे मुख्य कारण आपका यह हो गया कि अधिक आवेदन की वजह से आपका CUT OFF ज्यादा जाता है, ठीक है। इसके बाद में परीक्षा का स्तर, मान लीजिए पिछला जो आपका SSC GD का भर्ती है 2023 वाला, ठीक है, तेईस चौबीस वाला, और एक आप, आप नई वैकेंसी है 2024-25 वाली, ठीक है। इसमें आपका CUT OFF बढ़ने का सबसे मुख्य कारण यह होता है कि परीक्षा का स्तर। पिछला जो अभी जो वैकेंसी चल रही है आपने देखा होगा कि इसका पीटी पीएसटी CUT OFF भी बहुत ज्यादा देखने को मिला था। यह कारण क्या था? इसका सबसे बड़ा कारण है आपका, एक तो पेपर बहुत ज्यादा आसान था, ठीक है, एक आपकी जो नेगेटिव मार्किंग 1/8 थी, ये चीज आपको मानना पड़ेगा, ठीक है। इस वजह से आपका CUT OFF बहुत ज्यादा देखने को मिला है। 1/8 नेगेटिव मार्किंग की वजह से बच्चों ने बहुत ज्यादा तुक्के लगाए और यहां पर नेगेटिव मार्किंग आप समझ सकते हैं न के बराबर है। 8 क्वेश्चन अगर आपके गलत होते हैं तो एक जो सही क्वेश्चन जो 2 नंबर का होता है वो आपके काट लिए जाते हैं। ये होता है 1/8 की नेगेटिव मार्किंग, यानी जो एक गलत आंसर पर 0.25 नंबर आपका काटा जाता था, ठीक है। इस वजह से बच्चों ने बहुत ज्यादा क्वेश्चन अटेम्प्ट किए, तुक्के लगाए और तुक्के उनके सही भी गए। इस वजह से बहुत सारे बच्चों के बढ़िया स्कोर बनाए, ठीक है, पिछली वैकेंसियों की अपेक्षा। इस वजह से आपका CUT OFF आपको ज्यादा देखने को मिला है। इसके बाद में एक मुख्य कारण है आरक्षण और राज्य, राज्य वाइज CUT OFF. आरक्षण और राज्य वाइज CUT OFF का मुख्य कारण बताऊं क्या है। जैसे मान लीजिए बहुत सारे स्टेट ऐसे हैं, जैसे राजस्थान है, यूपी है, बिहार, एमपी है। अब मान लीजिए किसी स्टेट में अगर एससी के कैंडिडेट ज्यादा है, ठीक है, और ज्यादा एग्जाम दिए तो उसका एससी का CUT OFF ज्यादा बढ़ेगा, एसटी के कैंडिडेट ज्यादा है तो एसटी का CUT OFF बढ़ेगा। इसी प्रकार मतलब ये कैटेगरी के ऊपर भी निर्भर करता है, ये चीज आपको मानना पड़ेगा, ठीक है। इसके बाद में एक आपका पिछले वर्ष के ट्रेड, पिछले वर्ष का ट्रेड का मतलब क्या होता है, अगर पिछले वर्ष की CUT OFF ज्यादा गई थी और उम्मीदवार को यह मालूम है तो वे क्या करेंगे, ज्यादा मेहनत करेंगे, ठीक है, ज्यादा मेहनत करेंगे तो ज्यादा नंबर आएंगे और ज्यादा नंबर आएंगे तो CUT OFF भी ज्यादा जाएगी, ठीक है, ये एक आपका कारण हो सकता है। इसके बाद में पोस्ट की संख्या, अगर मान लीजिए SSC GD में लगभग 70 लाख, जैसे एक बार 71 लाख भी फॉर्म अप्लाई हुए थे, ठीक है, और यहां पर पोस्ट आपकी कम है तो CUT OFF एक बार से आपको बहुत ज्यादा देखने को मिलेगी, ठीक है। तो अगर पोस्ट की संख्या कम है तो भी CUT OFF आपको ज्यादा देखने को मिलेगी, ठीक है। इसके बाद में मेरिट आधारित चयन, मेरिट आधारित चयन में कैसे बता रहा हूं, जैसे SSC GD में मेरिट के आधार पर चयन होता है, ये सभी को मालूम है, इसलिए उम्मीदवार जितने ज्यादा स्कोर करेंगे, ठीक है, CUT OFF उतना ही ज्यादा बढ़ेगी, ठीक है। जिसे जैसे मान लीजिए अब ज्यादा स्कोर क्यों करेंगे, जो मैं पीछे आपको कारण बताया, एक तो आपका पेपर आसान, एक बट, एक आपकी नेगेटिव मार्किंग एक बटा आठ, इस वजह से आपका CUT OFF आपको ज्यादा देखने को मिला है। तो ये कुछ पांच छह मुख्य कारण थे आपके CUT OFF ज्यादा बढ़ने के। अब इसका सॉल्यूशन भी मैं बताऊंगा, लेकिन इससे पहले मैं आपको बता देता हूं, अगर आप भी SSC GD भर्ती 2024-25 यानी जो नई वाली वैकेंसी है, अगर इसकी तैयारी में लगे हुए हैं तो यहाँ पर चक्षु पब्लिकेशन की बेस्ट बुक मार्केट के अंदर आ चुकी है सब्जेक्ट वाइज। यहाँ पर आप देख सकते हैं REASONING, मैथमेटिक्स, SAMANYA GYAN और HINDI, ठीक है। चारों बुक का COMBO PACK यहाँ पर मार्केट के अंदर आ चुका है, ठीक है। एक बार मैं आपको बुक दिखा देता हूं, ठीक है। बहुत ही बढ़िया बुक है, ज्यादा बड़ी बुक नहीं है, एकदम छोटी बुक है, आराम से पढ़कर आप इसका रिवीजन भी कर सकते हैं, ठीक है। जैसे यहां पर यह बुक है REASONING की और यह बुक आपकी HINDI की, इसी प्रकार चारों बुक का COMBO PACK मिलेगा, ठीक है। मैं एक बार बता देता हूं इन बुक की खास चीज क्या है। जैसे REASONING वाली बुक है तो इसके अंदर 750 प्लस ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन मिलेंगे विद सॉल्यूशन, और प्रत्येक बुक आपके अकॉर्डिंग टू सिलेबस रहेगी। प्रत्येक बुक में 2024, 2023, 2021 और 2019 के सभी SSC GD के सवाल मिलेंगे विद सॉल्यूशन, ठीक है। अब एक बार मैं बुक आपको ओपन करके दिखाता हूं, ठीक है। जैसे आपने REASONING वाली बुक है आपकी, ठीक है, इसमें क्या होगा, जैसे SSC GD में जितना भी REASONING का आपका सिलेबस है वो सारा सिलेबस आपको फ्रंट पेज के ऊपर देखने को मिलेगा, ठीक है। अब यहां पर एक एक टॉपिक को, जैसे पहला टॉपिक था सादृश्यता परीक्षण, एक एक टॉपिक को बारीकी से समझाया गया। उसके बाद में समझाने के बाद में प्रैक्टिस के लिए वही क्वेश्चन दिए गए जो आपके पिछले सालों में पूछे गए, ठीक है। और उसके बाद में थोड़ा सा अगर आप पीछे जाओगे तो पूरा उसका सॉल्यूशन भी दे रखा है अल्टरनेट मेथड के साथ, ठीक है। इसके बाद में तो एक एक टॉपिक को पूरा बारीकी से समझाया गया और बाद, बाद में यहाँ पर इसके लिए प्रैक्टिस के लिए कुछ क्वेश्चन भी दिए गए, ठीक है। इससे क्या होगा, आपकी तैयारी और भी ज्यादा बेहतर होगी। इसी प्रकार आपको चारों बुक मिलेगी, ये REASONING की है, ये HINDI का है, और इसी प्रकार मैथमेटिक्स, ठीक है, और SAMANYA GYAN और HINDI और REASONING, ठीक है। चारों बुक का COMBO PACK मार्केट के अंदर आ चुका है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इन सभी बुक का लिंक दिया हुआ है, जाइए परचेज कीजिए और अपनी तैयारी को और भी ज्यादा बेहतर बनाइए, ठीक है। अब मैं आपको सॉल्यूशन बता देता हूं कि किस प्रकार आप सिलेक्शन ले, अगर CUT OFF ज्यादा भी जाती है तो आप किस प्रकार अपना सिलेक्शन ले सकते हैं। तो सबसे पहले क्या करना होगा, आपको सिलेबस और एग्जाम पैटर्न का समझ आपको अपने पास होना चाहिए, ठीक है। सिलेबस देखना है, आप क्या आप वही सिलेबस पढ़ रहे हैं जो आपका SSC GD में पूछा जाता है, तो सिलेबस आपको अच्छी तरीके से देख लेना है, उसी प्रकार आपको तैयारी करना है। इसके बाद एग्जाम पैटर्न देखना है, आपको देखना है कौन से सब्जेक्ट से कितने कितने क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं और नेगेटिव मार्किंग क्या है, ठीक है। आप सभी को पता है एक बटा आठ नेगेटिव मार्किंग है, ठीक है। तो उसी प्रकार पेपर को भी अटेंड करना है, प्रैक्टिस आपको बढ़िया रखना है। इसके बाद में दूसरा आपका समय प्रबंध और टाइम टेबल बनाइए। आपको एक सटीक टाइम टेबल बनाना है कि मेरे को जैसे पूरे, जैसे अभी आपके पास मान लीजिए लगभग 75 से 80 दिन आपके पास पड़े, तो आपको एक इस प्रकार का शेड्यूल बनाना है, इस प्रकार का टारगेट बनाना है और प्रत्येक आपका जो सिलेबस है उसको बांट लेना है कि प्रत्येक दिन मेरे को इतनी क्लासेस लेनी है, इतने नोट्स पढ़ना है और इतने क्वेश्चन आप मेरे को लगाना ही लगाना है, ठीक है। एक शेड्यूल आपको अच्छे तरीके से बनाना है और प्रत्येक दिन छह से आठ घंटे आपको पढ़ना होगा और कितना कौन से सब्जेक्ट को समय दे ये सब आपको ध्यान में रखना चाहिए, ठीक है। इस प्रकार आप तैयारी करोगे आपका सिलेक्शन कोई नहीं रोक पाएगा। और कमजोर टॉपिक्स पर अधिक ध्यान दे, ठीक है, समय पर रिवीजन करे, ये चीजें आपको ध्यान में रखना है। इसके बाद में पिछले वर्षों के प्रश्न पत्र हल करना है, जितने भी पिछले पांच से दस सालों के जितने भी पेपर हो चुके हैं उनके सवालों को उठाना है, देखना है किस प्रकार के सवाल पूछे गए, क्या उनका कठिनाई का लेवल है, उसको सारे को परखना है और अपनी तैयारी करना है, ठीक है। और अपनी एक्यूरेसी के ऊपर भी आपको ध्यान देना है, ठीक है, ये सारी चीजें आपको ध्यान रखना है। इसके बाद में मॉक टेस्ट और ऑनलाइन प्रैक्टिस करें। मॉक टेस्ट लगाना है, मॉक टेस्ट के लिए मैंने आपको बुक बता ही दी है, ठीक है। अगर ऑनलाइन लगाना चाहते हो तो ऑनलाइन भी आप लगा सकते हैं, ठीक है। तो मॉक टेस्ट और ऑनलाइन प्रैक्टिस पे आपको ध्यान रखना है और प्रैक्टिस सेट लगाने के बाद में उसका पुनः एनालिसिस करना है, देखना है कहां पर क्या गलतियां हो रही है, वो गलतियां क्यों हो रही है, उनको सुधारने की कोशिश करना है, ठीक है। ऐसा करोगे तो आपका सिलेक्शन कोई नहीं रोक पाएगा। इसके बाद में बेसिक्स पर ज्यादा ध्यान दें, जैसे गणित, REASONING और अन्य विषयों के बेसिक कॉन्सेप्ट को मजबूत करें। आपको अगर बेसिक पता नहीं है तो आप क्वेश्चन भी हल नहीं कर पाओगे, ठीक है। एक बार बेसिक्स क्लियर हो जाने के बाद ही एडवांस प्रश्नों पर आप काम कर करें, ठीक है, काम करेंगे। इसके बाद में जीके और करंट अफेयर की भी तैयारी रखें। साथ साथ आप सभी को पता है करंट अफेयर से बहुत सारे सवाल पूछे जाते हैं, ठीक है। तो कुमार गौरव सर की एक छह बजे क्लास आती है, फूल पत्ती क्लास, उस क्लास को अटेंड कीजिए, उससे आपका जीके बहुत ज्यादा मजबूत हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद में फिजिकल फिटनेस पर ध्यान दे। बहुत सारे कैंडिडेट जिनका पेपर बढ़िया होता है लेकिन फिजिकल में फेल हो जाते हैं, तो फिजिकल भी आप रनिंग थोड़ा थोड़ा डेली आप कीजिए, इससे आप फिट ही रहेंगे, आपका कोई भी घाटा नहीं है, ठीक है। इसके बाद में आपको छोटी छोटी टेस्ट सीरीज भी प्रैक्टिस सेट, टेस्ट सीरीज लगाना है और प्रैक्टिस सेट लगाना है। छोटी छोटी टेस्ट सीरीज लगाने से जैसे आपने एक टॉपिक क्लियर कर लिया, उसके बाद में आप छोटे छोटे सेक्शनल और छोटे छोटे टेस्ट लगा सकते हैं, जिससे क्या होगा आपको एक कॉन्फिडेंस आएगा कि हाँ मेरे को इतना याद है, ठीक है। ये चीजें आपको करना है। इसके बाद में नोट्स बनाए और रिवीजन करें। अगर जिन भी कैंडिडेट के पास नोट्स नहीं है तो अभी से नोट्स बना के आप तैयारी कर सकते हैं, इससे आपका जो भी कॉन्सेप्ट है वो अच्छे से क्लियर हो जाएंगे। इसके बाद में स्वास्थ्य और मानसिक स्थिति के ऊपर भी आपको ध्यान देना है कि परीक्षा की तैयारी में मानसिक और शारीरिक स्वास्थ्य भी ध्यान दे, अच्छी नींद ले, ठीक है, अच्छी डाइट लेना है। ऐसा नहीं कि आप पूरा दिन पढ़ते ही रहे, ऐसे क्या होगा आपका शरीर खराब हो जाएगा, ये चीजें आप ध्यान रखना है। इसके बाद में किसी भी गलत सूचना से बचे, यानी बहुत सारे यूट्यूब चैनल से आपको ऐसे होते हैं जो बताते हैं, डिमोटिवेट करते हैं कि CUT OFF इस बार भी और ज्यादा जाएगा, बच्चों तैयारी ज्यादा रखना, सिलेक्शन नहीं हो पाएगा, या फिर आपके आसपास के समाज में कुछ इस प्रकार के लोग होते हैं जो आपको डिमोटिवेट करते हैं, तो उनसे बचना है, उनसे दूर रहना है, ठीक है। इसके बाद में तो ये सारे टॉप चीजें थी जो आपके सिलेक्शन को आ, आपको सिलेक्शन के बहुत ज्यादा नजदीक ले जाएगी। अब यहाँ पर जो दो हज़ार तेईस चौबीस वाले कैंडिडेट है जो जानना चाहते हैं कि सर हमारा फिजिकल CUT OFF है से कितना ज्यादा नंबर है तो हम सेफ है, तो फ्रेंड्स मैं आपको बता देता हूं, अगर आप दो हज़ार तेईस चौबीस का फाइनल CUT OFF का इंतजार कर रहे हैं तो मैं आपको बता देता हूं, अगर आप जैसे Hindi स्टेट से, अगर आप Hindi स्टेट से हैं तो लगभग अगर सात से आठ नंबर प्लस है तो आप अपने आप को सेफ समझ सकते हैं, ठीक है। अगर आप नॉन Hindi स्टेट से हैं तो लगभग आपको चार से पांच नंबर भी है प्लस, तो आप अपने आप को सेफ समझ सकते हैं, ठीक है। ये एक आपको अंदाजा बता रहा हूं। अब आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि सर हमारे इतने नंबर है, हम इस स्टेट से बिलोंग करते हैं, तो क्या हमारा सिलेक्शन हो जाएगा या नहीं हो जाएगा, हमारा पीटी पीएसटी CUT OFF से इतना नंबर ज्यादा है, ठीक है। मैं प्रत्येक बच्चे का रिप्लाई दूंगा, ठीक है फ्रेंड्स। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।